वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज मैं आपको पाठ नौ करवा रही हूँ, हल्दी घाटी में चेतक। ठीक, हल्दी घाटी जगह का नाम है और चेतक महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम है। तो वहाँ पे युद्ध हुआ जो हुआ था, उसमें चेतक ने बहुत ही वीरता और स्वामी भक्ति दिखाई थी। तो पोयम इसकी पढ़ते हैं इसकी, ये पोयम लिखी किसने है? श्याम नारायण पांडे जी ने। ठीक है, देखो, मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रण का न तमाशा था, वह दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। मेवाड़ केसरी यानी कि मेवाड़ का राजा रण में, युद्ध में तमाशा नहीं देख रहा था, वो दौड़ दौड़ के युद्ध कर रहा था। चढ़ चढ़, चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता सेना रखवाली था, ले महामृत्यु के साथ साथ मानो प्रत्यक्ष कपाली था। तो वो चेतक पर घूम घूम कर अपनी सेना की रखवाली भी कर रहा था और सबसे लड़ भी रहा था, जैसे मान लो साक्षात कपाली हो। कपाली कौन होता है? मृत्यु की देवी, ठीक है। रण बीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। चेतक इतना तेज दौड़ता था जैसे मान लो वो हवा में उड़ रहा हो। गिरता न कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था, वह दौड़ रहा अरे मस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था। चेतक कभी भी महाराणा प्रताप कभी भी चेतक को कोड़ा नहीं मारते थे, उस कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। वो बहुत ही समझदार घोड़ा था और वो इतना ऊँचा दौड़ता था, अरे मस्तक यानी दुश्मनों के सर के ऊपर तक निकल रहा था, जैसे लग रहा आसमान में दौड़ा हो। जो तनिक हवा से बाग हिली लेकर सवार उड़ जाता था, राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था। वो जैसी हवा चलती वो इतनी तेज उड़ जाता था, जैसे महाराणा प्रताप बताते भी नहीं थे किधर किधर जाना है, उससे पहले ही चेतक मुड़ जाता था। है यहीं रहा अब यहाँ नहीं, अभी यहाँ था अब यहाँ नहीं, वह वहीं रहा वह वहाँ नहीं, थी जगह ना जहाँ कोई किस अरिमस्तक पर कहाँ नहीं। ठीक, बढ़ते नक्शा वो लहर गया, एक बड़ा सा नजर है वो लहर गया, ठहर गया गया फिर ठहर गया, अरी की सेना पर वज्र में बादल सा गहर गया, भाला गिर गया निगिरा निसंग। अब उसके घोड़े के घोड़े पर भाला लग गया, उसको चोट लग गई, हर टापू से खन गया अंग, उसका खून से जो है वो अंग रंग गया। बैरी समाज दुश्मन समाज भी रह के दंग रह गया घोड़े का ऐसा रंग। चढ़ चेतक पर तलवार उठा रखता भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता सफल जवानी को। ठीक, तो ये रीडिंग हो गई है, वर्ड मीनिंग ये कर लेना आप लोग कॉपी में। अब क्वेश्चन आंसर देखो उसके। इस कविता में किसकी वीरता का वर्णन किया गया? इस कविता में महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक की वीरता का वर्णन किया गया है। ठीक है बच्चों, उसके बाद सेकंड, चेतक कौन था और हल्दी घाटी में उसने क्या किया? चेतक महाराणा प्रताप का घोड़ा था, हल्दी घाटी में उसने स्वामी भक्ति और वीरता दिखाई। चेतक पर सवार महाराणा प्रताप युद्ध भूमि में किसके समान दिखाई पड़े थे? चेतक पर सवार महाराणा प्रताप युद्ध भूमि में कपाली के समान दिखाई पड़ रहे थे। हल्दी घाटी के युद्ध में चेतक ने जो वीरता दिखाई उसे अपने शब्दों में लिखी है। चेतक बहुत तेज दौड़ता था, मानो कि आसमान में दौड़ रहा हो।
कभी यहाँ तो कभी वहाँ पलक झपकते ही पहुँच जाता था। घायल होने के बाद भी वह युद्ध में अड़ा रहा। ठीक, यहाँ तक करना है, बाकी इसमें कुछ नहीं करना, कट कर देना बाकी सब, ठीक है।